नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं anil mohan ji द्वारा लिखा गया devraj chauhan series का एक और मज़ेदार उपन्यास, DARINDA।
Part 4.
Khattar के शब्दों ने नाना साहब को हक्का पक्का खड़े रहने पर मजबूर कर दिया था। वह कई पलों तक एक टक देवराज चौहान को देखता रह गया था। अचानक देवराज चौहान को सामने पाकर वह कुछ पलों के लिए आश्चर्यचकित रह गया। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगाकर कश लिया। नाना साहब ने फौरन खुद को सामान्य किया। तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई, नाना साहब ने स्थिर लहजे में कहा। मुझे भी हुई, देवराज चौहान ने सिर हिलाया। तुमने मुझे खट्टर के हाथों से क्यों बचाया? तुम्हारे मारे जाने में मुझे कोई फायदा भी नहीं था। मैंने पूछा है क्यों बचाया? बोला तो तुम्हारे मारे जाने से मुझे कोई फायदा नजर नहीं आया था। फायदा नजर आता तो मुझे मरने देते? हाँ, नाना साहब ने सिर हिलाया। खट्टर को कैसे जानते हो? वह दिल्ली के दादा गजानंद के लिए काम करता था और इसी तरह कभी मुझे मारने निकला था। सिर्फ इतना ही रिश्ता है? हाँ। और तुम्हारी बात मानता है? जो मुझे जान जाता है वह मेरी बात मानता ही है, देवराज चौहान ने सर्द लहजे में कहा। नाना साहब कई पलों तक देवराज चौहान पर निगाहें टिकाए रहा। तुम अचानक यहाँ कैसे पहुंच गए? दुश्मनों पर नजर रखनी ही पड़ती है। कौन क्या कदम उठा रहा है यह जाना मेरे लिए बहुत जरूरी हो जाता है। तुम लोगों की जो मीटिंग हुई उसमें जो बातें हुई सब खबर है मुझे। नाना साहब चौंका। सब मालूम है तुम्हें, जबकि मीटिंग दिन में हुई थी। मुझ तक फौरन खबर पहुंच गई थी कि मीटिंग में क्या हुआ। कैसे खबर पहुंची, किसने बताया? देवराज चौहान के होठों पर अजीब सी मुस्कुराहट उभरी। नाना, हर बात का जवाब नहीं दिया जाता, समझदार को इशारा ही काफी होता है। इसका मतलब हमारा कोई आदमी तुम्हारे साथ है, तुम्हें हर खबर दे रहा है। हाँ, बताओगे नहीं वह कौन है? तुम। नाना साहब चौंका। मैं? हाँ, लेकिन मेरी तुम्हारी यह मुलाकात तो पहली है, मेरा तुम्हारा कोई वास्ता नहीं। तो फिर तुमने कैसे सोच लिया कि मैं तुम्हें उस आदमी का नाम बता दूंगा? यहाँ पर तुम कैसे पहुंच गए? उसी ने मुझे बताया था कि करण सिंह ने तुम्हारी हत्या का प्रोग्राम बनाया है। क्यों बनाया है इस बात का अंदाज मैं लगा सकता था। इस तरह तुम्हारी हत्या हो मुझे ठीक नहीं लगा। मैंने फौरन तुम पर नजर रखी और अब मौके पर पहुंच गया। जब तुमने बार में प्रवेश किया यह तो तब मालूम हुआ कि तुम्हें उड़ाने की कोशिश में लगा और कोई नहीं, खट्टर है। नाना साहब ने सिगरेट सुलगाई। मैं सब कुछ समझ रहा हूँ, परंतु यह नहीं समझ पा रहा हूँ कि तुमने मुझे क्यों बचाया।
जो बात समझने पर भी समझ में नहीं आ रही हो, उसे समझने की कोशिश ही ना करो। कई पलों की खामोशी के बाद नाना साहिब बोला, सूरज प्रताप से तुम्हारा क्या झगड़ा है? जब जानते ही हो तो फिर पूछते क्यों हो? देवराज चौहान ने लापरवाही से कहा, अगर अपने मुंह से बता दो तो क्या हर्ज है? तुम्हें बताने का फायदा, नुकसान बता दो। देवराज चौहान नाना साहब को सोच भरी निगाहों से देखता रहा। सूरज प्रताप सिंह ने मुझे दिल्ली के दादा गजानंद की हत्या का ठेका ढाई करोड़ में दिया था। नाना साहब ने सिर हिलाया। मैंने ठेका पूरा किया, परंतु ढाई करोड़ के बदले मुझे ढाई लाख थमा दिए गए और बोला गया कि सौदा ढाई लाख में ही तय हुआ था। देवराज चौहान ने दांत खींचकर कहा, विश्वास नहीं आता कि सूरज प्रताप जैसा इंसान अपनी जुबान से फिर जाए। जो हुआ मैंने तुम्हें बता दिया। देवराज चौहान ने कहा, मैंने शहजाद खान को प्यार से समझाने की बहुत चेष्टा की। कठिनता से उसने मुझसे बात की, वह भी ठीक तरह से नहीं, वह भी ढाई लाख पर अड़ा रहा। मेरे कहने पर भी उसने सूरज प्रताप से मेरी बात नहीं करवाई। सूरज प्रताप मेरे साथ दादागिरी कर रहा है। ऐसे इंसान को मैं नहीं छोड़ सकता। अपना पैसा वसूलने के लिए मैं सब कुछ कर सकता हूँ। सही पूछो तो अब मुझे ढाई करोड़ लेने में इतनी दिलचस्पी नहीं जितनी की धोखेबाजी का बदला लेने में दिलचस्पी है। धोखेबाजी का बदला? सूरज प्रताप सिंह से सूरज प्रताप की मौत। देवराज चौहान दरिंदगी से बोला। नाना साहब के होठों से गहरी सांस निकल गई। ऐसी कोशिश करोगे तो गलती करोगे। यह मेरा ठीक कदम होगा। मेरे ख्याल से नहीं, तुम अभी ठीक तरह से सूरज प्रताप को नहीं जानते। देवराज चौहान मुस्कुराया। तुम ठीक तरह से जानते हो सूरज प्रताप को? अस्सी प्रतिशत तो जानता ही हूँ। और मुझे कितना जानते हो? नाना साहब देवराज चौहान को देखने लगा। जवाब दो, मुझे कितना जानते हो नाना साहब? देवराज चौहान का स्वर सर्द था। खास नहीं। तभी तो ऐसा कह रहे हो। देवराज चौहान के दांत खिंच गए। नाना साहब कंधे उचकाकर रह गया। दोनों में कई पलों तक खामोशी छाई रही। नाम बहुत सुना था तुम्हारा, आज देख भी लिया, नाना बोला। अभी तो नाना से मुलाकातों की शुरुआत है। नाना साहब ने कुछ नहीं कहा। शहजाद खान मुझे नहीं मिल रहा, उसका पता बता सकते हो? वह कहाँ पर होगा? उसे इस समय मैं या तुम कोई भी तलाश नहीं कर सकता, नाना ने कहा। क्यों? मेरा ख्याल है शहजाद खान जाने क्यों एकाएक कहीं जा छिपा है। यह नई खबर है मेरे लिए, देवराज चौहान ने कहा। हो सकता है शायद जल्द ही सामने आ जाए। सूरज प्रताप कहाँ है? सूरज प्रताप की भी कोई खबर नहीं। तुम्हारे सिलसिले में मैंने सूरज प्रताप से बात करनी चाहिए थी, इसी कारण शहजाद खान को तलाश किया, परंतु शहजाद खान लापता मिला।
तुम नहीं जानते कि सूरज प्रताप? मैं नहीं जानता। करण सिंह तो जानता होगा। हाँ, अवश्य जानता होगा, परंतु जाने क्यों वह यही कहता है, उसे नहीं मालूम। अजीब बात है, सूरज प्रताप सिंह की मशीनरी के तुम सबसे बड़े ओहदेदार हो और वक्त आने पर तुम्हें भी नहीं मालूम होता कि सूरज प्रताप कहाँ है। देवराज चौहान कड़वे स्वर में कह उठा। सिस्टम ही कुछ ऐसा है। सूरज प्रताप का ऑपरेटर शहजाद खान है, जिसे सूरज प्रताप से बात करनी होती है वह शहजाद खान से कहता है और फौरन बात हो जाती है। मुझे तो शायद ही कभी छह महीने में एक बार सूरज प्रताप से बात करने की जरूरत पड़ती है, जबकि सूरज प्रताप को हर दस दिन में मुझसे बात करनी पड़ती है, क्योंकि हिसाब वगैरह के बारे में मुझसे सिर्फ सूरज प्रताप ही बात कर सकता है। और यह पहली बार ही हुआ है कि शहजाद खान लापता हो गया है, इसलिए सूरज प्रताप से किसी की बात नहीं हो रही। सूरज प्रताप इस तरह पहले भी गायब हुआ है। अक्सर, कई बार तो वह दो तीन महीनों तक लापता रहता है, कहाँ जाता है मालूम नहीं, परंतु जब भी किसी को सूरज प्रताप से बात करनी होती है शहजाद खान के द्वारा हो जाती है। लेकिन शहजाद खान के कहीं चले जाने के कारण इस बार शहजाद खान से भी बात नहीं हो पा रही, नाना साहिब ने कहा। देवराज चौहान कुछ नहीं बोला। मुझे बताओ, इस मामले में मैं तुम्हारी क्या सहायता कर सकता हूँ? नाना साहिब बोला। कुछ भी नहीं, बस अगर हो सके तो सूरज प्रताप से मेरी बात करा देना। हालात के मुताबिक यह काम संभव नजर नहीं आ रहा। मैं तुम्हें ढाई करोड़ भी दे देता, परंतु तुम्हारा सौदा सीधा सूरज प्रताप से तय हुआ है और सूरज प्रताप के मामले में दखल देना ठीक नहीं। मुझे सिवाय सूरज प्रताप के ढाई करोड़ किसी से लेना भी नहीं है, देवराज चौहान ने भिजे दांतों से कहा। जिससे सौदा तय हुआ था रकम मैं उसी से लूंगा। अच्छी आदत है। नाना साहब के होठों पर मुस्कुराहट उभरी। अब मैं चलता हूँ, नाना साहब ने गंभीरता से सिर हिलाया। कभी जरूरत पड़े तो मुझे फोन कर सकते हो। करण सिंह को खट्टर वाला पचास लाख दे देना। सुबह तक पचास लाख करण सिंह तक पहुंच जाएगा, नाना साहब ने सर्द स्वर में कहा। देवराज चौहान ने विदाई भरे अंदाज में सिर हिलाया और बाहर निकल गया। खट्टर चुप और गंभीर था। देवराज चौहान उसके पास आ बैठा। उसकी एक निगाह बाथरूम के दरवाजे पर थी। उसके देखते ही देखते नाना साहिब बाथरूम से निकला और बाहर की तरफ बढ़ता चला गया। बियर का बिल उसके खाते में चढ़ गया था। कैश देने की कोई आवश्यकता नहीं थी। नाना साहब बार रूम से बाहर निकल चुका था।
तुम्हारे कारण मेरा शिकार मेरे हाथ से निकल गया, खट्टर बोला। भूल है तुम्हारी, मेरे कारण तुम्हारी जान बची है। नाना साहब ने तुम्हारी मौत का प्रबंध कर रखा था। वह बुलेट प्रूफ में था, तुम उस पर फायर करते, उसका कुछ नहीं जाता। अलबत्ता वह रिवॉल्वर निकालकर तुम्हें शूट कर देता। मत भूलो, वह नाना साहब है, सूरज प्रताप भी जिसे मानता है। खट्टर ने बेचैनी से पहलू बदला। तुम्हें तो कोई नुकसान नहीं हुआ, मुफ्त का पचास लाख हाथ में आ गया। लेकिन नाना को खत्म करने की मेरी जुबान तो पूरी नहीं हुई। यह गलत बात है। मुझे नाना को हर हाल में नक्की करना चाहिए था। खट्टर ने गहरी सांस ली। अपनी जान की खैर मनाओ। वैसे भी करण सिंह जैसे आदमी के काम के बारे में सोचने की जरूरत नहीं। वैसे उसे तो फुर्सत ही नहीं मिलने वाली कि तुम्हारे बारे में सोच सके। देवराज चौहान कहर से हंसा। क्या मतलब? देवराज चौहान खट्टर को देखता रहा, फिर कह उठा, खट्टर, अगर नाना साहब मारा जाता तो मुझे बहुत बड़ा नुकसान हो जाता। नाना के सामने यह बात तो खुली गई है कि तुम्हारे द्वारा करण सिंह ने उसकी हत्या का इंतजाम कराया। तुम क्या समझते हो, यह जानने के बाद नाना साहब चुप बैठेगा? वह तूफान ला देगा। करण सिंह का वह क्या अंजाम करता है कह नहीं सकता, परंतु इतना तो जाहिर है कि वह सूरज प्रताप सिंह की बादशाहत के ताबूत की कील बनकर उभरेगा। इस वक्त नाना साहब सूरज प्रताप की बादशाहत के लिए जितना खतरनाक बनेगा उतना मैं भी नहीं बन सकता, और मेरा निशाना तो सूरज प्रताप को बड़े से बड़ा नुकसान पहुंचाना है। देवराज चौहान ने दरिंदगी से कहा। खट्टर गहरी सांस लेकर रह गया। मतलब कि नाना साहब के कंधे पर गन रखकर अपना काम निकाल रहे हो। यह हालात खुद करण सिंह ने पैदा किए हैं। अब जो होगा उसके लिए करण सिंह ही जिम्मेदार है। और तुम क्या करोगे? सूरज प्रताप सिंह की तलाश, उससे ढाई करोड़ लेने के लिए नहीं, दगाबाजी और फरेब की एवज में उसकी जान लेने के लिए। देवराज चौहान के स्वर में एकाएक वैशी भाव झलकने लगे थे। आंखों में इंतकाम की ज्वाला भड़क उठी थी। देवराज चौहान वापस पहुंचा तो जगमोहन को इंतजार करते पाया। क्या रहा? देवराज चौहान ने सारी बात जगमोहन को बता दी। मतलब कि मजेदार रहा मामला। अब करण सिंह की खैर नहीं। जगमोहन मुस्कुराया। हाँ, नाना साहब जैसा इंसान करण सिंह को बख्शने वाला नहीं, वह कुछ करके ही दम लेगा। वह तो जाहिर ही है, करण सिंह की अब हालत बुरी हो जाएगी। सूरज प्रताप को हम तगड़ा नुकसान देना चाहते थे, वह नाना साहब द्वारा उसे मिल जाएगा और इस बात का हमें फायदा उठाना चाहिए। देवराज चौहान ने जगमोहन को देखा।
वह कैसे? नाना जो भी करेगा, खबर सूरज प्रताप तक पहुंचेगी और वह मुंबई आएगा, हमारे सामने ही आएगा। अगर हम चौकसी से हालात पर निगाह रखें तो, और निगाह में आते ही हम अपना हिसाब किताब बराबर कर सकते हैं। देवराज चौहान मुस्कुराया। बिल्कुल ठीक सोचा तुमने, ऐसा भी हो सकता है। हम दोनों हालात पर पूरी निगाह रखेंगे और कुछ अभी ना ही करना बेहतर होगा। बेकार में ताकत इस्तेमाल करने का क्या फायदा? सूरज प्रताप ने वैसे ही सामने आ जाना है। जगमोहन कुछ कहने ही वाला था कि तभी फोन की घंटी बज उठी। देवराज चौहान ने आगे बढ़कर रिसीवर उठाया। हेलो, देवराज चौहान। आवाज कबीर ठाकरे की थी। कैसे हो ठाकरे? अच्छा हूँ। नाना साहब और खट्टर में क्या रहा? ठाकरे की आवाज आई। सब ठीक हो गया है। खट्टर ने नाना को घेर लिया था। मेरे ख्याल से नाना ने जानबूझकर खट्टर को मौका दिया था कि वह उसे घेर ले। नाना पूरे इंतजाम के साथ था। खट्टर गोली चलाता भी तो नाना का कुछ नहीं बिगड़ता, परंतु मैंने खट्टर को गोली चलाने से रोक दिया था। ओह, यानी खट्टर और नाना के बीच का मामला खत्म? बिल्कुल खत्म। खट्टर ने करण सिंह से जो पचास लाख लिए हैं उसका क्या होगा? खट्टर को मैंने करण सिंह से मिलवाया था। खट्टर सिंह का काम भी नहीं हुआ, पैसे भी नहीं मिले। वह मुझ पर क्रोध उतार सकता है। निश्चिंत रहो, कल सुबह तक करण सिंह को पचास लाख वापस मिल जाएंगे। खट्टर दे देगा? खट्टर नहीं, नाना साहब देगा। दोनों में यह बात तय हुई है मेरे सामने। नाना साहब देगा? कबीर ठाकरे की आवाज में तगड़ी चौंकाहट थी। कई पलों तक पुनः ठाकरे की आवाज नहीं आई। क्या हुआ? अब मामला गंभीर हो गया है। नाना द्वारा पचास लाख वापस देना अब ठीक नहीं रहेगा। क्यों? तुम नाना को नहीं जानते। मौत का तूफान है वह, परंतु जुबान और इज्जत वाला है। अच्छा आदमी है। करण सिंह से तो सैकड़ों दर्जे अच्छा है। किसी को कुछ कहता नहीं, कोई उसे कह दे तो छोड़ता नहीं। और करण सिंह ने तो उसकी मौत का इंतजाम कर लिया था। मुझे यह बात ठीक नहीं लगी तो मैंने नाना से कह दी। बहुत अच्छा किया। आगे कुछ भी हो, करण सिंह के मामले में नाना साहब का ही साथ देना। अच्छी बात है। वैसे नाना चुप बैठने वालों में से तो नहीं है, वह कुछ तो अवश्य करेगा। करण सिंह को साफ करेगा? मेरे ख्याल से तो अभी नहीं, क्योंकि सूरज प्रताप से अच्छा याराना है उसका। उसकी इज्जत भी करता है नाना साहब। सूरज प्रताप भी उसका बड़ा ख्याल रखता है। नाना इस बात का ख्याल जरूर रखेगा। ठाकरे, हाँ, अब जो भी होगा ठीक नहीं होगा, मानते हो? देवराज चौहान ने कहा। हाँ, वह तो जाहिर ही है। और जो भी होगा उसे जानकर सूरज प्रताप सिंह जहां भी होगा सामने आएगा, स्पष्ट है।
जब भी सूरज प्रताप आए तुम मुझे फौरन खबर करोगे कबीर ठाकरे, देवराज चौहान बोला। तुम जो भी कहोगे मैं वह करूंगा देवराज चौहान, क्योंकि मैं किसी के एहसान को नहीं भूलता। तुमने कभी ठाकरे की जान बचाई थी, इसलिए आज तुम्हारे लिए ठाकरे की जान भी हाजिर है। ठाकरे, तुम्हारी जान मैंने नहीं, ऊपर वाले ने बचाई थी। यह बात मैंने तब भी कही थी, दो साल हो गए। जान तो सबके ऊपर वाला ही बचाता है, लेकिन जान बचाने के माध्यम तुम बने थे। अगर उस वक्त पास में तुम न होते तो मैं उस बहते खतरनाक दरिया से बच नहीं सकता था। ठाकरे की आवाज आई। कबीर ठाकरे, मैं तुम्हें कितना भी समझा लूं, तुम ऐसा ही कहोगे और बहस में मैं पड़ना नहीं चाहता। ठीक है, सूरज प्रताप की कोई खबर मिलते ही मैं फोन पर इतला दे दूंगा। सूरज प्रताप के बारे में नहीं, नाना साहब के बारे में भी बताते रहना कि उसने क्या कदम उठाया है। मुझे हर वह खबर देते रहना जो तुम समझो कि मेरे काम आ सकती है। अच्छी बात है। देवराज चौहान ने रिसीवर रखा। ठाकरे हमारे बहुत काम आ रहा है, जगमोहन बोला। इसके दो कारण हैं जगमोहन। एक तो यह कि वह भूला नहीं कि वह मेरे कारण मरते मरते बचा था। दूसरा खास कारण यह है कि वह जानता है कि कभी भी मेरे मुंह से यह बात बाहर नहीं निकलेगी कि ठाकरे ने मुझे कुछ बताया है, यानी कि भेदिए के बारे में सूरज प्रताप और उसकी मशीनरी हमेशा अनजान रहेगी। कबीर ठाकरे का यह विश्वास भी उसकी जिंदगी की गारंटी है। अगर ठाकरे को यह विश्वास न होता तो वह कभी मुझे यह नहीं बताता कि उसके ऑफिस में कितनी कुर्सियां हैं। जगमोहन ने गंभीरता से सिर हिलाकर सिगरेट सुलगा ली। अगर करण सिंह को ठाकरे की मूवमेंट पता चल जाए तो करण सिंह फौरन उसे शूट कर दे। बेशक, परंतु करण सिंह को ठाकरे के बारे में कभी भी मालूम नहीं होगा। जगमोहन के होठों पर अजीब सी मुस्कान फैल गई। हमारे कदम पड़ते ही सूरज प्रताप की बादशाहत में दरारें पड़नी आरंभ हो गई। मेरे ख्याल से अभी तो और भी बहुत कुछ होगा, देवराज चौहान ने गंभीर स्वर में कहा। कैसे? तुम जैक्सन सिंह को भूल रहे हो, जो अभी तक हाथ पर हाथ धरे बैठा है। मुझे जाने क्यों लगता है वह सबसे खतरनाक है और हालात को देखते हुए वह खुद को जब्त किए हुए है। आखिर वह भी सूरज प्रताप का बेटा है। सूरज प्रताप ने उसे अपना नाम दे रखा है, देवराज चौहान ने कहा। लेकिन इस मामले में जैक्सन सिंह कर ही क्या सकता है? जगमोहन ने उसे देखा। वह चाहे तो बहुत कुछ कर सकता है। वैसे भी करण सिंह के मन में जैक्सन सिंह के लिए दुश्मनी पैदा हो चुकी है, परंतु वह जैक्सन सिंह के बारे में कोई कदम इसलिए नहीं उठा रहा कि वह उसका सौतेला भाई है।
उसे कुछ कहने का मतलब है अपने पिता को अपना दुश्मन बनाना। अभी अपने बाप से डरता है वह, परंतु करण सिंह जैसे सुलगते इंसान रिश्तों की ज्यादा परवाह नहीं करते। कभी तो वह जैक्सन सिंह को दबोचेगा ही। और जैक्सन सिंह करण सिंह के बारे में क्या सोचता है? जगमोहन ने पूछा। जैक्सन सिंह सतर्क रहने वाला इंसान है, उसे हर बात की खबर होगी। जगमोहन ने फिर कुछ नहीं कहा। देवराज चौहान ने जैक्सन सिंह का नंबर मिलाया। लाइन मिली, बात हुई। हेलो, मैं देवराज चौहान। ओह, कैसे हो तुम? जैक्सन सिंह की आवाज शांत थी। ठीक हूँ, यूं ही तुम्हारा हाल चाल जानने के लिए फोन कर दिया, देवराज चौहान बोला। मैं तुम्हें याद कर ही रहा था। क्यों? सावधान करने के लिए कि करण सिंह हाथ धोकर तुम्हारी जान के पीछे है। मैं जानता हूँ, फिर भी बताने का शुक्रिया। करण सिंह का दिमाग खराब हो गया है। उसने नाना साहब जैसे ओहदेदार की हत्या का इंतजाम कर दिया है। सब ठीक है, करण सिंह की इच्छा पूरी नहीं हो सकेगी। क्या मतलब? करण सिंह ने जिस हत्यारे खट्टर को नाना साहब पर लगाया था, मैंने खट्टर और नाना साहब में दोस्ती करा दी है। उन दोनों में से कोई भी किसी की जान नहीं लेगा, देवराज चौहान बोला। दो पलों तक जैक्सन सिंह की आवाज नहीं आई। तुम इस मामले में कैसे आ गए? जैक्सन सिंह देवराज चौहान शब्दों को चबाकर कह उठा, जब तक मेरा मामला नहीं निपट जाता तब तक सूरज प्रताप के हर मामले में मेरा दखल रहेगा। तुम देखते रहना। जैक्सन सिंह की गहरी सांस लेने की आवाज आई। पापा से अगर मेरी बात हो जाती तो तुम्हारा मामला कब का निपट चुका होता। सूरज प्रताप की कोई खबर नहीं? नहीं, नाना साहब अब करण सिंह को छोड़ेगा नहीं, मालूम है मुझे। क्या तुम करण सिंह का बचाव नहीं करोगे? नहीं, वह जो भी करेगा खुद ही भुगतेगा। मैं किसी मामले में तब तक दखल नहीं देता जब तक मजबूरी ना हो। तुम्हारे लिए करण सिंह के विचार अच्छे नहीं हैं, देवराज चौहान बोला। संभल कर रहना। इस बात का एहसास है मुझे, जैक्सन सिंह बोला। तुम अपना फोन नंबर मुझे दे सकते हो? क्यों? कभी कोई बात करनी हो तो मैं खुद तुम्हें फोन कर लिया करूंगा, देवराज चौहान उसकी बात काट कर बोला। दुश्मनों के हाथों में अपनी गर्दन देने की आदत नहीं है मुझे। आखिर तुम हो तो सूरज प्रताप के ही बेटे, जिसके साथ मेरी ठनी हुई है। कभी ऊंच नीच हो गई तो तुम मेरे खिलाफ हो सकते हो। ठीक कहा तुमने, जैक्सन सिंह के स्वर में सहमति के भाव थे। मैं फिर फोन करूंगा, कहने के साथ ही देवराज चौहान ने रिसीवर रख दिया। जगमोहन की निगाहें देवराज चौहान पर थी। देवराज चौहान ने चेहरे पर गंभीरता लिए सिगरेट सुलगाकर कश लिया। अब क्या किया जाए? हालात नाजुक हो गए हैं, हमारा काम हो नहीं रहा और सूरज प्रताप की बादशाहत हिलने पर उतारू हो गई है। सूरज प्रताप सिरे से लापता है, जगमोहन ने कहा।
मेरे ख्याल में हमें कुछ भी करने की अपेक्षा हर तरफ निगाह रखनी चाहिए। जो भी होगा उसकी खबर तो कबीर ठाकरे हमें देता रहेगा और जो होगा वह होते ही सूरज प्रताप सामने आएगा और हम जो चाहते हैं तब हमारा काम बन जाएगा। कुछ दिन हमें खामोश रहकर नाना साहब को देखना चाहिए कि वह करण सिंह को लेकर क्या करता है। देवराज चौहान ने विचार भरे शब्दों में कहकर जगमोहन को देखा। जगमोहन ने सहमति से सिर हिलाया। विचार पूरा नहीं, हमारा काम तो सूरज प्रताप के आने पर ही निपटेगा। करण सिंह सिर से पांव तक बेचैनी से भरा हुआ था। चेहरे पर खींच, उखड़ेपन और गुस्से के भाव थे। इसी व्याकुलता के कारण वह सो भी नहीं पाया था। कारण था खट्टर, जो कि अभी तक नहीं आया था और ना ही फोन पर उसने कोई मैसेज दिया था, जबकि कायदे से अब तक खट्टर को चाहिए था कि काम पूरा करके खबर कर देता, क्योंकि बात यह हुई थी कि नाना साहिब का कुछ घंटों में काम तमाम हो जाना चाहिए, परंतु इस बारे में करण सिंह को कोई खबर हासिल नहीं थी। करण सिंह ने कबीर ठाकरे से भी कई बार संबंध बनाने की चेष्टा की, परंतु कबीर ठाकरे लाइन पर नहीं मिला। उसने ठाकरे के लिए मैसेज छोड़ दिया था कि उसे फोन करे। करण सिंह को कभी-कभी ऐसा लगता कि खट्टर अपने काम में सफल नहीं हो सका होगा। कोई बड़ी बात नहीं कि नाना साहब ने उसे साफ कर दिया हो। आखिर नाना साहब की हत्या करना कोई मजाक तो था नहीं। नाना साहब का जिक्र आते ही बड़े-बड़े सीधे होकर बैठ जाते थे। यहाँ तक कि उसके पापा भी नाना साहब को जैसे बराबर का रुतबा देकर बात करते थे। करण सिंह इन्हीं अंदेशों में फंसा हुआ था कि फोन की घंटी बज उठी। करण सिंह ने फौरन रिसीवर उठाया। हेलो, दूसरी तरफ ठाकरे था। नमस्कार करण सिंह जी, मैसेज मिला कि आपने मुझे याद किया। कहाँ थे तुम रात भर से? अपनी जाति दौरे पर था। जाति दौरे पर? करण सिंह ने दांत खींचे। जी हाँ, वैसे आप कुछ परेशान लग रहे हैं। ठाकरे का स्वर शांत था। खट्टर कहाँ है? खट्टर? मुझे तो पता नहीं कहाँ पर है। क्यों, क्या हुआ? सब ठीक तो है? खट्टर ने कुछ ही घंटों में काम करने का वादा किया था। करण सिंह गुर्राया। जी हाँ, मेरे सामने किया था, लेकिन अभी तक खट्टर की कोई खबर नहीं, नाना साहब की कोई खबर नहीं। अगर अब तक नाना साहब को कुछ हो गया होता तो हम लोगों तक खबर पहुंच ही जाती। कायदे की बात थी। करण सिंह के दांत खींच गए, खून खौल उठा। ठाकरे, कहीं खट्टर मुझे तो चूना नहीं लगा गया? करण सिंह की आवाज में खतरनाक भाव थे। क्या मतलब? कहीं वह पचास लाख का सोना लेकर खिसक गया हो? करण सिंह जैसे पागल हो रहा था। ठाकरे की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। ठाकरे, तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया।
अब मैं इस बारे में क्या कहूँ? तो क्या मैं कहूँगा? मत भूलो, खट्टर को तुम ही मेरे पास लाए थे। लाया तो मैं ही था, परंतु आप शायद भूल रहे हैं कि मैंने स्पष्ट तौर पर कहा था कि सब ठीक है, परंतु मेरी किसी बात की गारंटी नहीं है खट्टर को लेकर। ठाकरे ने अपने शब्दों पर जोर देकर कहा। ठीक है, तुमने कहा था, लेकिन कुछ तो तुम्हारी भी ड्यूटी बनती है कि नहीं? अवश्य बनती है, और वह ड्यूटी मैं अभी पूरा करता हूँ। खट्टर को तलाश करवाने की कोशिश करता हूँ। वह रहता कहाँ है यह तो मैं नहीं जानता। कबीर ठाकरे ने स्पष्ट झूठ बोला। कम से कम तुम्हें उसका पता ठिकाना तो मालूम रखना चाहिए था। कोशिश की थी, परंतु खट्टर ने अपना पता ठिकाना बताने में दिलचस्पी नहीं दिखाई। खट्टर को ढूंढो और फौरन मुझे खबर करो। मुझे तो लगता है हरामी सोना लेकर निकल भागा है। मैं अभी पता लगवाता हूँ। करण सिंह ने जले भुने अंदाज में रिसीवर रख दिया। उसके बाद नहा धोकर तैयार हुआ और नाश्ते की टेबल पर जा बैठा। अभी आधा नाश्ता ही किया था कि नौकर ने आकर खबर दी, खन्ना साहब आए हैं। करण सिंह चौंका। कौन? खन्ना साहब। नौकर ने पुनः अपने शब्द दोहराए। करण सिंह ने हाथ का इशारा किया तो नौकर चला गया। करण सिंह खन्ना साहब से बहुत अच्छी तरह वाकिफ था। वह नाना साहब का राइट हैंड था और खतरनाक आदमी था। करण सिंह समझ नहीं पाया कि खन्ना क्या करने आया है। कहीं नाना साहब की हत्या हो जाने की सूचना लेकर तो नहीं आया। करण सिंह नाश्ता अधूरा छोड़कर ही उठ खड़ा हुआ। करण सिंह खन्ना से बहुत ही अपनेपन से मिला। खन्ना भी बहुत खुश होकर करण सिंह से मिला। कमाल है, करण सिंह बोला, आज पहली बार तुमने यहाँ कदम रखा है। जी हाँ, मेरे मालिक नाना साहब हैं, उनका हुक्म तो बजाना ही पड़ता है। खन्ना हंसा। करण सिंह के मस्तिष्क को तीव्र झटका लगा। इसका मतलब नाना साहब दुरुस्त हैं। फिर उसकी निगाह खन्ना के पांव के पास पड़े सूटकेस पर पड़ी। बैठिए ना खन्ना साहब। करण सिंह मन ही मन कुछ परेशान हो उठा था। नहीं, इतना वक्त नहीं, बहुत काम निपटाने हैं मुझे, खन्ना ने सिर हिलाकर कहा। कोई खास काम ही होगा जो तुम आए हो। हाँ, खन्ना ने सिर हिलाया। थोड़ा सा काम था। नाना साहब कहने लगे, तुम हो ही आओ खन्ना, तो मैं हाजिर हो गया। यह सूटकेस भिजवाया है नाना साहब ने आपके लिए, बहुत भारी है। मेरे दो आदमी इसे यहाँ तक छोड़ गए हैं, संभाल कर रख लीजिए। करण सिंह ने असमंजस भरी निगाहों से सूटकेस को देखा। इसमें है क्या? हाँ, खन्ना को जैसे एकाएक याद आया। नाना साहब कह रहे थे कि अगर करण साहब पूछें कि इसमें क्या है तो कह देना पचास लाख का सोना है जो कल आपने खट्टर के हवाले किया था। करण सिंह के मस्तिष्क को तीव्र झटका लगा। उसका मुंह खुला का खुला रह गया। खन्ना की निगाहें उसके भावहीन चेहरे पर थी। क्या क्या कहा तुमने? करण सिंह के चेहरे का रंग कुछ पलों के लिए उड़ गया था।
आपने कल किसी खट्टर को पचास लाख का सोना दिया होगा, खन्ना बोला। करण सिंह के होठों से एक शब्द न निकला। आप समझिए कि वह वही सोना है जो कल आपने खट्टर के हवाले किया था। करण सिंह को जैसे होश आया, चेहरा आग की भांति लाल सुर्ख हो उठा। खट्टर कहाँ है? इसकी मुझे कोई खबर, कोई इत्तला नहीं। बकवास मत करो। करण सिंह ने क्रोध से रिवॉल्वर निकाल ली। बताओ, खट्टर कहाँ है? करण सिंह की समझ में आ गया था कि उसका खेल खत्म हो गया है, चाहे जैसे भी हो। खट्टर नाना साहब के हाथ लग गया है और उसने सारी बात नाना के सामने बक दी है। यह सब हो जाना करण सिंह जानता था कि उसके हक में बुरा हो सकता है। करण सिंह को रिवॉल्वर निकालते देखकर खन्ना का चेहरा सख्त हो गया। मैंने पूछा, खट्टर कहाँ है? करण सिंह दांत खींचकर गुर्राया। तुम्हारे हाथ में क्या है करण सिंह? ओह, तो अब तुम मुझे तुम कहकर पुकारने लगे। करण सिंह का स्वर विषैला हो गया। सामने वाले के रंग ढंग देखकर ही बात की जाती है। खन्ना कड़वे स्वर में बोला, तुम्हारे हाथ में क्या है? तुमने बताया नहीं या बताना नहीं चाहते? तुम नहीं जानते इसे? करण सिंह ने हाथ में पकड़ी रिवॉल्वर को हिलाया। मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूं, इसलिए कि मुझे गलती न लग रही हो। यह रिवॉल्वर है, इसमें से निकली गोली तुम्हारी जीवन लीला समाप्त कर सकती है। मुझे खट्टर के बारे में बताओ, कहाँ है वह? खट्टर की सख्त जरूरत है मुझे। मैं जानता हूँ तुम्हें खट्टर की सख्त जरूरत क्यों है, खन्ना ने कहा, ताकि तुम खट्टर को समाप्त करके इस बात की गवाही खत्म कर सको कि तुमने नाना के खिलाफ कुछ करने की चेष्टा की है। समझदार हो, करण सिंह गुर्राया। जल्दी बको, खट्टर कहाँ है? नहीं तो मैं तुम्हें अभी शूट कर दूंगा खन्ना। खन्ना मुस्कुराया। अजीब सी मुस्कान उसके चेहरे पर फैलती चली गई। रिवॉल्वर जेब में रख लो करण सिंह, खन्ना ने सर स्वर में कहा। यह तू मुझे कह रहा है? हाँ, अपनी पोजीशन देख, मौत के मुंह पर खड़ा है, जुबान मत खोल ज्यादा, नहीं तो मैं, मुझे अपनी स्थिति का एहसास है, लेकिन तुझे नहीं है करण सिंह, खन्ना सख्त स्वर में बोला। तेरी जात को अच्छी तरह पहचाना जा चुका है, इसलिए पूरा इंतजाम करके ही तेरे दर्शन को आया हूं। करण सिंह की आंखें सिकुड़ गई। क्या मतलब? मेरे साथ नाना साहब ने अपने खास गार्ड्स भी भेजे हैं, जरूरत पड़ने पर तुम्हारी सेवा के लिए। करण सिंह का चेहरा पल भर के लिए सफेद हुआ, फिर क्रोध से लाल हो गया। चाहो तो बाहर जाकर देख सकते हो, खन्ना ने दांत खींचकर कहा। जरूरत नहीं, करण सिंह ने कठिनता से अपनी हालत पर काबू पाया। नाना ने कहा था करण सिंह से कहना, इस सोने को संभाल कर रखे, शायद फिर जरूरत पड़े। करण सिंह का रिवॉल्वर वाला हाथ नीचे हो गया। नाना साहब अब चाहता क्या है? करण सिंह की आवाज कुछ ढीली थी। मैं क्या जानूं? खट्टर नाना के अधिकार में है।
तुम शायद जानते नहीं कि नाना दूसरों से सिर्फ उतनी ही बात करता है जितना कि उसे जरूरत महसूस होती है। अपनी जाती बातें वह किसी से नहीं करता, फिर मुझसे क्यों करेगा? खट्टर उसके पास है या अपनी माँ के पास है, यह भगवान ही जाने, खन्ना ने चुपते स्वर में कहा। दो पल चुप रहकर करण सिंह ने पूछा, नाना अब चाहता क्या है? कहो तो नाना से पूछकर बता देता हूँ, मुझे तो जानकारी नहीं, खन्ना ने कटुता से कहा। करण सिंह उसे देखता रहा, बोला कुछ नहीं। खन्ना भी उसकी आंखों में झांके जा रहा था। करण सिंह, हाँ, बच्चे तो हो नहीं, फिर नाना की हत्या का प्रोग्राम कैसे बना लिया तूने? करण सिंह दांत भींचे खन्ना को देखता रहा। उसके चेहरे पर हार के चिन्ह मौजूद थे। नाना साहब वह हस्ती है कि सूरज प्रताप जी भी ऐसा कदम उठाते वक्त दस बार सोचते, परंतु तूने तो एक बार भी ना सोचा। एक बार भी सोचा होता कि बात खुल गई तो इसका अंजाम क्या होगा। बहुत जल्दी कर दी तूने। छोटे बच्चे भी ऐसी जल्दबाजी नहीं करते, खन्ना ने ठंडे स्वर में कहा। नाना मेरे काम में रोड़े अटका रहा था। करण सिंह पागलों की तरह दहाड़ उठा। मैं देवराज चौहान को खत्म करना चाहता था, परंतु नाना ऐसा नहीं होने दे रहा था। अपना आदमी होकर वह देवराज चौहान की साइड ले रहा था, जो कि गलत बात थी, इसलिए मुझे ऐसा कदम उठाना पड़ा। हो गई तसल्ली अब? करण सिंह का चेहरा जैसे लटक गया। नाना अब छोड़ेगा तुझे? कि क्या करेगा वह? फीका सा था करण सिंह का स्वर। मुझे क्या मालूम, लेकिन जो भी होगा कम से कम तेरे हक में अच्छा नहीं होगा। तू खोखला है करण सिंह, नाना साहब को मारना तो दूर, तेरे में खुद को भी बचाने की शक्ति नहीं है। खन्ना के स्वर में व्यंग के भाव थे। करण सिंह दांत भींचे खन्ना को देखता रहा। मैं चलता हूं करण सिंह। हाँ, करण सिंह का लहजा बेहद खतरनाक था। तेरा चला जाना ही ठीक है, ज्यादा देर तू यहाँ खड़ा ऐसी बातें करता रहा तो कुछ भी हो सकता है। मैं नाना के गार्डों को भी भूल जाऊंगा जो बाहर खड़े हैं। ठीक कहता है तू। खन्ना ने खूनी निगाहों से उसे देखा और पलटकर बाहर निकल गया। करण सिंह की सुर्ख आंखें सूटकेस पर जा टिकी जिसमें नाना ने पचास लाख का सोना भिजवाया था। फिर होठों से गुर्राहट निकली। रिवॉल्वर जेब में डालकर पागल हाथी की तरह वह कालीन को रौंदने लगा। वह जानता था उसका खेल खत्म हो चुका है। अपने बाप के दम पर उसने जो वजूद बनाया था वह तहस नहस हो गया था और यह सब नाना साहब की वजह से हुआ था। और जब तक नाना साहब जिंदा रहेगा तब तक उसका वजूद वापस नहीं आ सकता। परंतु कुछ भी करने से पहले यह देखना जरूरी था कि नाना साहब अब क्या रुख अपनाता है।
एकाएक करण सिंह ठिठका, चेहरे पर क्रोध उमड़ा। आगे बढ़कर उसने रिसीवर उठाया और नंबर डायल करने लगा। दूसरी तरफ घंटी बजी, बजती रही। रिसीवर ना उठाने पर करण सिंह फोन रखने ही वाला था कि रिसीवर उठाया गया। हेलो, आवाज कबीर ठाकरे की थी। ठाकरे, करण सिंह गुर्राया, तुम्हारा खट्टर बहुत कुत्ता आदमी निकला। क्या मतलब? ठाकरे की आवाज में हैरानी के भाव थे। वह नाना साहब के साथ जा मिला है, सब कुछ बक दिया उसने। यह आप क्या कह रहे हैं? अभी खन्ना आया था। नाना ने खन्ना के हाथ पचास लाख का सोना भिजवाया है, जो मैंने खट्टर को दिया था। मतलब कि खट्टर की तरफ से नाना ने हत्या का सौदा कैंसिल करा दिया है। अगर ऐसा हुआ तो बहुत अजीब बात है। खट्टर ऐसा आदमी नहीं है, वह हरामजादा ऐसा ही है। ठाकरे ने कुछ नहीं कहा। ठाकरे जी, अब दो काम करने हैं तुम्हें। कहिए। पहला काम तो यह पता कर खट्टर कहाँ है। मैं उसे अपने सामने देखना चाहता हूँ और पापा के आने से पहले उसे खत्म कर देना चाहता हूँ। वह मर जाएगा तो पापा के सामने मैं अपने आप को बचा लूंगा। कोई गवाह नहीं होगा कि मैंने नाना साहब की हत्या की कोशिश की है। करण सिंह गुर्राकर कह रहा था। ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि किसी तरह खट्टर को आपके सामने ला सकूं। कोशिश नहीं, यह काम करना है तुझे, कबीर ठाकरे। करण सिंह शब्दों को चबाकर गुर्राया। ठीक है, अगर खट्टर मेरे सामने पड़ा तो आप तक पहुंच जाएगा। ऐसा बोला? ऐसा? ठाकरे की तरफ से कोई आवाज नहीं आई। अब दूसरी बात सुन। जी, हवा का रुख मेरे खिलाफ होगा क्योंकि यह नाना से ताल्लुक रखता मामला है। शायद ऐसा ही हो। पता कर और मुझे बता हालात क्या हैं, नाना क्या करता फिर रहा है। मालूम करता हूँ, जल्दी बताना, मैं इंतजार कर रहा हूँ। मुझे अपने बचाव का रास्ता भी सोचना है। मालूम होते ही आपको फोन कर दूंगा। कोई ना मिले तो खुद ही आ जाना ठाकरे, देर होना मैं पसंद नहीं करूंगा। मैं खुद हाजिर हो जाऊंगा। तेरा क्या ख्याल है, नाना क्या कदम उठाएगा? करण सिंह ने पूछा। कह नहीं सकता। ठीक है, पता करके मुझे बता, जल्दी बताना। करण सिंह ने कहकर रिसीवर रख दिया। करण सिंह जानता था कि नाना साहब को छेड़कर उसने मुसीबत मोल ले ली है, परंतु अब हो भी क्या सकता था, कदम तो उठ चुका था। बहरहाल करण सिंह का यह इरादा तो अब बिल्कुल दृढ़ था कि देवराज चौहान तो मरेगा ही, नाना साहब भी मरेगा। जब तक नाना साहब नहीं मरेगा तब तक अपने बाप की हुकूमत के हुक्मरानों पर अपना रौब गालिब नहीं कर पाएगा। करण सिंह उन लोगों में से था जो कभी हार नहीं मानते थे, बार बार पिटकर भी हार नहीं मानते थे और तब तक चैन से नहीं सोते थे जब तक कि अपना सोचा पूरा ना कर लें।
गहरा सन्नाटा छाया हुआ था उस बड़े हॉल में। सूरज प्रताप सिंह की संस्था के 25 बड़े ओहदेदार वहां मौजूद थे। मुंबई अंडरवर्ल्ड के सितारे थे वह सब। दहशत का मंजर फैलाने वाले दरिंदे थे। इनका एक इशारा खून की नदियां बहा देता था। परंतु इस समय सब खामोश और गंभीर थे। करण सिंह इनमें मौजूद नहीं था, ना ही शहजाद खान था। एक तरफ कुर्सी के पास नाना साहब खड़ा था। चेहरे पर असीम शांति थी। उंगलियों में सिगरेट फंसी थी। कभी कभार वह कष्ट ले लेता था। यह मीटिंग नाना साहब ने ही अरेंज की थी। नाना साहब ने सब पर निगाह डाली, फिर स्थिर लहजे में कह उठा, एक छोटा सा मसला था जो कि मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता था। यूं तो मसले का हल मेरे पास है, परंतु कई बार मनमानी करना ठीक नहीं होता। सबकी राय ले ही लेनी चाहिए। मैं जानता हूँ आप लोग बहुत ही व्यस्त हैं, किसी के पास शायद ही समय निकालने की फुर्सत हो, परंतु ज़रूरी बात थी कि आप सबको बुलाना पड़ा। इसके साथ ही मैं बता दूं कि सूरज प्रताप जी किसी काम के सिलसिले में हिंदुस्तान से बाहर हैं और जहां भी हैं उनसे इसलिए संबंध नहीं बनाया जा सकता कि उनके ठिकाने का हमें नहीं पता। शहजाद खान भी नहीं मिल पा रहा, नहीं तो उसके द्वारा सूरज प्रताप जी से बात की जा सकती थी। और सूरज प्रताप जी के बेटे करण सिंह के मुताबिक वह नहीं जानता कि उसके पिता कहाँ पर हैं। नाना साहब कहते कहते रुका। हर कोई उसकी बात को ध्यान से सुन रहा था। कल एक छोटी सी मीटिंग करण सिंह के कहने पर की गई थी। इससे पहले कि मैं अपनी बात शुरू करूं, कल की मीटिंग का हाल बता देना जरूरी समझता हूं। कहने के साथ नाना साहब ने कल की मीटिंग का मोटे तौर पर हाल बताया और कहा, करण सिंह जाति खुंदक के कारण देवराज चौहान की हत्या करवाना चाहता है और साथ में चाहता है कि हम उसका साथ दें, परंतु उसकी बात मुझे गलत लगी। करण सिंह ने इस बात को महसूस किया कि मेरे होते हुए वह अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सकेगा, इसलिए उसने मुझे रास्ते से हटाने का इंतजाम किया। नाना साहब के इन शब्दों के साथ ही वहां हलचल मची और खुसुर फुसुर होने लगी। नाना साहब खामोश खड़े सबको देखते रहे और जब खुसुर फुसुर ठंडी हुई तो नाना साहिब बोला, मुझे भी पहले विश्वास नहीं आया था, लेकिन हकीकत से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता। नाना साहब, एक ओहदेदार ने स्पष्ट कहा, आप अपने शब्दों को स्पष्ट करें। कल की मीटिंग के पश्चात करण सिंह ने मेरी हत्या के लिए सतीश खट्टर नाम के पेशेवर हत्यारे को पचास लाख दिए। खट्टर दिल्ली के दादा गजानंद का आदमी था और देवराज चौहान ने जब गजानंद की हत्या कर दी तो खट्टर मुंबई आ गया। खट्टर खतरनाक और समझदार हत्यारा है। करण सिंह से सौदे तय हो जाने के पश्चात खट्टर मेरे पीछे लग गया। करण सिंह चंद घंटों में मेरी हत्या करवाना चाहता था और खट्टर ने इस बात की हामी भर दी कि वह चंद घंटों में ही मेरी हत्या कर देगा, परंतु मुझे ऐसा होने का एहसास हो गया था, लेकिन मैं अपने बचाव में कुछ नहीं कर सका। रात को डिनर के दौरान खट्टर ने मुझे फैक्स होटल में घेर लिया। तब वह मुझे शूट करने ही वाला था कि देवराज चौहान बीच में आ गया। देवराज चौहान? हाँ, देवराज चौहान का कहना था कि उसे किसी प्रकार पता चल गया था कि करण सिंह ने उसके लिए हथियारों का प्रबंध किया है और वह करण सिंह की चाल को पूरा नहीं होने देना चाहता था। बहरहाल बात उस पेशेवर हत्यारे खट्टर की हो रही है। देवराज चौहान ने खट्टर को फायर करने से रोका, परंतु खट्टर पीछे हटने को तैयार नहीं था, क्योंकि उसका कहना था कि वह करण सिंह से मेरी मौत की कीमत दे चुका है। पचास लाख वापस करके मैं पचास लाख का नुकसान नहीं उठाना चाहता। बात तब टली जब मैंने कहा कि पचास लाख उसकी तरफ से मैं करण सिंह को भिजवा दूंगा। इस तरह मैंने अपनी जान बचाई। देवराज चौहान और खट्टर एक दूसरे को जानते हैं? हाँ, गजानंद की हत्या के दौरान देवराज चौहान और खट्टर की मुलाकात हुई थी। गजानंद के इशारे पर खट्टर देवराज चौहान को मारने निकला था, परंतु बाद में हालात ऐसे हुए कि दोनों एक हो गए। तब से उनकी जान पहचान है। पूछने वाले ओहदेदार ने सिर हिलाया। फिर सुंदर सिंह ने पूछा, जो कल की मीटिंग में भी मौजूद था। मैंने सुबह खन्ना के हाथ खट्टर को दिए पचास लाख करण सिंह के पास भिजवाए। खन्ना का कहना है कि करण सिंह ने तैश में आकर रिवॉल्वर निकाल ली, परंतु खन्ना के साथ गए मेरे गार्डों के कारण करण सिंह रिवॉल्वर चलाने के लिए आगे न बढ़ सका। वह खट्टर को हासिल करना चाहता था ताकि उसे खत्म करके अपने खिलाफ गवाह खत्म कर सके। ओह, सब गंभीरता से नाना साहब को देख रहे थे। सब कुछ आपने सुना और जाना। हमारे सामने दो मसले हैं। एक तो यह कि सूरज प्रताप ने देवराज चौहान से हत्या का जो काम लिया, उस काम के पूरा होने पर देवराज चौहान को जुबान दी गई, फिर कीमत की अदायगी क्यों नहीं की गई, जबकि यह बात सरासर हमारी दुनिया के उसूल के खिलाफ है। हम अंडरवर्ल्ड की दुनिया की ताकत है, हमारे इशारे पर सब कुछ हो जाता है। अगर हम ही अपनी जुबानों से पीछे हटने लगेंगे तो कौन हम पर विश्वास करके हमसे बिजनेस करेगा? इस तरह तो हमारी सत्ता, हमारा साम्राज्य खत्म हो जाएगा। हम शेर से चूहे बनकर एक तरफ बैठने को मजबूर हो जाएंगे। हम बेईमानी का धंधा ईमानदारी से करते हैं।
सबके सिर सहमति भरी मुद्रा में हिले। लेकिन इस बात का जवाब हम सूरज प्रताप जी से ही पा सकते हैं, जो कि इस समय हमारे पास नहीं है। गुस्से में आकर देवराज चौहान हमारा नुकसान कर रहा है, परंतु वह नुकसान हमें बर्दाश्त करना होगा। वैसे हम लोग कोशिश करेंगे कि देवराज चौहान से बात करके उसे समझाएं कि वह कोई गलत हरकत ना करे और हमें सूरज प्रताप जी से बात कर लेने दे। अगर वास्तव में उसका पैसा देना है तो अवश्य उसे दिया जाएगा। वह तो उसे हम अब भी दे सकते हैं, एक ओहदेदार अपने स्थान से खड़ा होकर बोला। नहीं, नाना साहब ने इनकार में सिर हिलाया। यह मामला सूरज प्रताप जी से सीधा संबंध रखता है, इसलिए हमारा बीच में दखल देना ठीक नहीं। हमें सूरज प्रताप जी से कारण जानना है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। हो सकता है इसका कोई वाजिब कारण हो, या फिर यह भी मुमकिन है कि देवराज चौहान गजानंद की हत्या की कीमत ले चुका हो और अब खामखा दादागिरी झाड़कर पैसा लेना चाहता हो। वैसे शहजाद खान को पूरी खबर होगी कि देवराज चौहान का असली मामला क्या है। ख्याल मेरा भी ऐसा है कि उसे खबर होनी चाहिए, परंतु पूछताछ के लिए शहजाद खान कहीं भी हासिल नहीं है। अचानक वह कहाँ चला गया किसी को नहीं मालूम, किसी को बताकर नहीं गया, और यह बात संस्था के उसूल के खिलाफ है। किसी भी ओहदेदार को कहीं जाना होता है तो वह अपना पता ठिकाना बताकर जाता है ताकि उससे संबंध बनाया जा सके, परंतु शहजाद खान ने ऐसा नहीं किया। जब शहजाद खान वापस आएगा तो कड़ाई से इस बात की उससे पूछताछ की जाएगी। पूछताछ के दौरान इस बात का ध्यान नहीं रखा जाएगा कि वह शहजाद खान है। ओहदेदार के तौर पर उससे बात की जाएगी। नाना साहब ने खामोश होकर सिगरेट का कश लिया। वहां मौजूद हर ओहदेदार का चेहरा गंभीर था। अब मैं दूसरे मुद्दे पर आता हूं। करण सिंह ने पेशेवर हत्यारे से मेरी हत्या करवानी चाहिए। इस मुद्दे को लेकर करण सिंह के साथ क्या सलूक किया जाए, यह बात मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। करण सिंह को माफ नहीं किया जा सकता, एक ओहदेदार क्रोध से बोला। उसे ठहरो, एक अन्य ओहदेदार ने उसे टोका और उठकर नाना साहब को देखने लगा। नाना साहब, आपकी बात सबने सुनी। यकीनन आप जो कह रहे हैं सच कह रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। नाना साहब की प्रश्न भरी निगाह उस ओहदेदार के चेहरे पर टिकी रही। परंतु हम इस सच की गवाही चाहते हैं। सच सिर्फ कह देने से सच नहीं हो जाता। सच को साबित करने के लिए सबूतों के द्वारा यकीन दिलाना पड़ता है। नाना साहब के होठों पर मुस्कान उभरी। मैं जानता था मेरे समझदार ओहदेदार मात्र मेरी जुबानी इन बातों पर विश्वास नहीं करेंगे और करना भी नहीं चाहिए। कायदा यही कहता है। नाना साहब ने सिर हिलाकर कहा।
इसका मतलब आप अपनी बात को सच साबित करने के लिए सबूत साथ लाए हैं कि करण सिंह ने आपके लिए पेशेवर हत्यारे खट्टर को पचास लाख देकर आपकी हत्या के लिए तैयार किया। हाँ, तुम्हारा ख्याल ठीक है कटारिया, मैं अभी सबूत पेश करता हूँ। कहने के साथ ही नाना साहब ने एक तरफ बैठे खन्ना को इशारा किया। खन्ना सिर हिलाकर उठा और बाहर निकल गया। करण सिंह ने वास्तव में ऐसी हरकत की है तो बहुत ही गलत काम किया है उसने। इसकी एक ही सजा है। नाना साहब ने इस ओहदेदार के शब्दों का कोई जवाब नहीं दिया। कबीर ठाकरे भी नहीं समझ पा रहा था कि नाना साहब क्या सबूत पेश करने वाला है। तीन मिनट के बाद खन्ना ने भीतर प्रवेश किया। उसके पीछे दो आदमी भारी सूटकेस उठाए हुए थे और उनके पीछे खट्टर मौजूद था। उसके चेहरे पर गंभीरता भरी पड़ी थी। दोनों आदमी सूटकेस को टेबल पर रखने के पश्चात बाहर निकलते हुए दरवाजा बंद करते चले गए। हर किसी की निगाह सूटकेस और खट्टर पर थी। यह है सतीश खट्टर। नाना साहब ने खट्टर की तरफ इशारा किया। जो मैंने कहा है उस बात की तस्दीक आप कर सकते हैं, अपनी पूरी तसल्ली कर सकते हैं। कई ओहदेदारों ने खट्टर से बात की, तरह तरह के सवाल पूछे। इतने खतरनाक लोगों को सामने पाकर खट्टर कुछ नर्वस अवश्य हुआ, परंतु उसने तसल्ली बख्श जवाब दिए। जब यह सिलसिला समाप्त हुआ तो नाना साहब टेबल के पास पहुंचा और वहां पर मौजूद सूटकेस खोला, जो कि सोने की छोटी छोटी ईंटों से ठसाठस भरा पड़ा था। यह है वह सोना जो करण सिंह ने मेरी हत्या के लिए इस खट्टर को दिया था। करीब आकर आप लोग चेक कर सकते हैं कि यह वह सोना है जो चार दिन पहले दुबई से आया था और हमारे गोदाम में पड़ा था। अभी तक इसे बाजार में नहीं भेजा गया क्योंकि दो दिन बाद सोने के भाव बढ़ने वाले हैं और भाव बढ़ने के बाद ही सोने को मार्केट में भेजने का प्रोग्राम था। इस सोने की ईंट के एक हिस्से में खास निशानी है और यह निशानी हमें सप्लाई होने वाले सोने पर दुबई वाले डालते हैं। कई ओहदेदार आगे आए, सोना चेक किया, तसल्ली की। खट्टर आपके पास ही था या इसे आपने तलाश किया है? एक ने पूछा। तलाश किया है। मुझे जिस चीज की जरूरत होती है मैं उसे तलाश कर लेता हूँ। नाना साहब, एक ओहदेदार ने कहा, सोने के गोदाम तक आपकी पूरी पहुंच है, संस्था में आपकी पूरी चलती है। पचास लाख का सोना आप आसानी से हासिल कर सकते हैं। खट्टर को आसानी से अपनी तरफ करके करण सिंह के खिलाफ बुलवा सकते हैं। यह कोई ठोस गवाही नहीं हुई कि आपकी बात को माना जा सके। नाना साहब ने ओहदेदारों की आंखों में झांका। मेरी करण सिंह से कोई दुश्मनी नहीं कि मैं यह सब करूं। अगर दुश्मनी होती तो आप सबको बुलाने की, इकट्ठा करने की क्या जरूरत थी? उस स्थिति में किसी को पता भी नहीं चलता कि करण सिंह कहाँ गायब हो गया।
नाना साहब की बात सही थी, कोई कुछ नहीं कह सका। मेरे पास आप में से ही एक गवाह और भी है, परंतु उस गवाह को मैं सूरज प्रताप के सामने ही पेश करूंगा। अभी मैं उसे सामने लाने के हक में नहीं हूं और वह भी अभी सामने नहीं आना चाहता। क्यों? वह करण सिंह से दुश्मनी नहीं लेना चाहता। वक्त आने पर सूरज प्रताप जी के सामने ही मुंह खोलेगा। परंतु आप लोग चाहें तो सोने के ओहदेदारों से बात कर सकते हैं। गोदाम को संभालने वाले दो ओहदेदार हैं और बीस अन्य काम करने वाले। वह बता सकते हैं कि कल करण सिंह ने पचास लाख का सोना मंगवाया था और वह इसी सूटकेस में डालकर भेजा गया था और यही सोना था। वह गोदाम के आदमी ही सोने को करण सिंह के बंगले तक पहुंचाकर आए थे। नाना साहब का स्वर बेहद शांत था। किसी के कुछ कहने से पहले ही सोने के गोदाम वाले दोनों ओहदेदार उठे और वह दो कर्मचारी भी जो करण सिंह के बंगले पर सूटकेस छोड़कर आए थे। आगे बढ़कर उन्होंने सोने को और सूटकेस को चेक किया। फिर एक ओहदेदार ने गंभीर स्वर में कहा, यह वही सोना है जो कल करण सिंह जी के बंगले पर पहुंचाया गया था और गोदाम में पड़े सोने का ही हिस्सा है। जितना सोना इस बार आया था पूरा का पूरा गोदाम में मौजूद है, सिवाय इस पचास लाख के सोने के। इस बार हमने दुबई वालों को ऑर्डर देकर सोने को खास ढंग की ईंटों में ढलवाया था ताकि सप्लाई के समय पैकिंग ठीक प्रकार से हो सके, इसलिए गलती होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। पल भर के लिए खामोशी छा गई। नाना साहब, आपने कहा कि आपने पचास लाख का सोना दिन में करण सिंह के पास भिजवाया था। हाँ, वह सोना गोदाम से नहीं लिया था। नाना साहब के चेहरे पर अजीब सी मुस्कान उभरी। मेरे अधिकार में संस्था का करोड़ों का माल रहता है, हीरे जवाहरात, सोना, स्मैक और भी जाने क्या क्या। जरूरत पड़ने पर मुझे किसी से मांगने की जरूरत नहीं। कई पलों तक वहां खामोशी रही। कुछ ओहदेदारों ने आपस में बात भी की। हमें आपकी बात का विश्वास है कि करण सिंह ने आपकी हत्या के लिए पचास लाख में खट्टर नाम के इस आदमी को तैयार किया था, परंतु अब तक तो एक तरफा बात थी। बेहतर होगा कि इस मामले में एक बार करण सिंह को भी यहाँ बुलाकर बात कर ली जाए। मुझे कोई ऐतराज नहीं। नाना साहब के होठों पर मुस्कान उभरी। एक ओहदेदार उठकर फोन के पास पहुंचा। उसने करण सिंह को फोन किया और सारे हालात बताकर उसे मीटिंग में आने को कहा, परंतु करण सिंह ने आने से स्पष्ट मना कर दिया और उस पर लगा जो इल्जाम बताया गया उस बारे में उसने कोई बात नहीं कही। ओहदेदार ने फोन रखकर गंभीर स्वर में कहा, करण सिंह सब कुछ जानकर भी आने को तैयार नहीं और ना ही सफाई में उसने कुछ कहा। स्पष्ट है कि नाना साहब सही कह रहे हैं। करण साहब ने वास्तव में ऐसा कुछ किया है। नाना साहब की बात को मानते हुए हम आगे की कार्यवाही पर बात कर सकते हैं। ओहदेदार की आवाज रुकते ही खुसर फुसर आरंभ हो गई। वहां पर हल्का सा शोर पैदा हो गया। खट्टर को खन्ना सोने के सूटकेस सहित वहां से ले गया और उसे सोने के साथ ही विदा करके फौरन वापस आ गया। उसे सुरक्षित छोड़ने का नाना साहब का वादा था। ओहदेदारों का शोर थमा। नाना साहब अब कुर्सी पर बैठ गया था। एक शब्द भी नहीं बोला था वह।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।